Hello and welcome friends, आइए देखते हैं कि Len function जो हम EXCEL में यूज करते हैं उसकी जगह एक्सेस में क्या यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिए मैं आपको बता दूं, अगर आपको एक्सेस में Len function use करना है तो आपको VBA code लिखना पड़ेगा। मैं आपको एक बहुत ही आसान तरीका बताता हूं जिसकी मदद से आप Len function के जगह instr लगा करके और कैरेक्टर की पोजीशन या ब्रैकेट की पोजीशन या किसी भी चीज की पोजीशन पता कर सकते हैं। कैसे पता करेंगे आइए देखिए। यहां पर मैं एक नाम लिखता हूं, ठीक है, रत्नेश। ठीक है, मैंने यहां ए की पोजीशन पता करने के लिए फॉर्मूला लगाया हुआ है। ठीक है, अब यहां पर ए की पोजीशन जो है कौन सी है ये बताएगा। ये देखिए लेफ्ट साइड से ये काउंट करके बता रहा है कि ए की पोजीशन क्या है, सेकंड है। ठीक है, यहां पर देखिए श्याम में ए की पोजीशन क्या है, 1 2 3 4, फोर्थ पोजीशन पे है। अब यहां पे मैं लिखता हूं, जैसे सपोज कीजिए मैंने लिखा तिवारी, ठीक है, और एंटर प्रेस किया तो यहां ए की पोजीशन क्या है, फोर्थ नंबर पे ए की पोजीशन है। ठीक है, अब जैसे मान लीजिए मैंने लिख दिया दुलारी, ठीक है, तो यहां पर देखिए ए की पोजीशन फोर्थ नंबर पे है तो यहां फोर्थ नंबर अपने आप आ जा रहा है। तो ये कैसे करेंगे आइए देख लेते हैं एक बार। एक नया टेबल मैं ले लेता हूं यहां से, ठीक है, और यहां से टेबल 1 है, मैं यहां पे CHRPOS character position कर दिया मैंने, ये आईडी है, इसको आईडी रहने देते हैं। और यहां पर हम क्या करते हैं, मैं यहाँ टाइटल लिख लेता हूं, ठीक है, जो भी टाइटल हम देंगे वो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, और इसको टेक्स्ट रखता हूं। अब इसको यहां से यस करते हैं। अब यहां पर हमें कोई नाम लिखना है तो पहले क्वेरी बना लेते हैं, क्रिएट पे चलते हैं, क्वेरी डिजाइन पे चलते हैं, और यहाँ पहले क्वेरी बनाना जरूरी। तो ये हमारा है CHRPOS character position, तो ये ले लिया हमने। अब हमें टाइटल की जरूरत है, टाइटल ले लेते हैं, ठीक है। अब इस टाइटल के लिए यहां पर हम कैलकुलेट करेंगे, तो यहां पर मैं लिखता हूं CHRPOS character position, ये लिखा हमने। इसके बाद हमें क्या करना है, बहुत ध्यान से समझिएगा, इसको मैं थोड़ा विड्थ बढ़ा देता हूं, ठीक है। अब यहां पर आपको लिखना कैसे होगा, तो यहां पे लगाना है instr function, तो INSTR, ठीक है, instr लगा दिया हमने, ठीक है। अब हमको स्मॉल ब्रैकेट बनाना है, क्या करना है, स्मॉल ब्रैकेट, सिर्फ आपको क्या लगाना है, स्मॉल ब्रैकेट ही, ये लगा लिया स्मॉल ब्रैकेट। अब स्क्वायर ब्रैकेट में लिखिए क्या नाम है, टाइटल के नाम से है, जो हमने टाइटल लिया है वो टाइटल के ही नाम से है। यहाँ पे देख सकते हैं टाइटल ही लिया हुआ है हमने, तो इस नाम को हम स्क्वायर ब्रैकेट में लिख लेंगे, कॉमा देंगे। अब हमें खोजना क्या है, क्या हम इसमें ढूंढना चाहते हैं, ठीक है, जो भी नाम लिखता हूं उसमें कौन सा जो अक्षर है वो आपको चाहिए, ठीक है। जैसे सपोज कीजिए मैं यहां पर ई ढूंढना चाहता हूं कि ई किस पोजीशन पे है, ये मुझे आप बता दीजिए, ठीक है। अब इसको क्लोज कर देंगे। अब यहां पर आपको रन पे क्लिक कर देना है, तो ये रन पे क्लिक कर दिया हमने। अब जैसे मान लीजिए ईशा लिखा मैंने, ठीक है, ESHA, तो ईशा लिखा, तो ईशा का ई कौन से पोजीशन पे है, लेफ्ट साइड से कौन से पोजीशन पे, पहले नंबर पे, तो यहां 1 आ गया, आप देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पर मैं लिखता हूं ईश्वर, ठीक है, तो ईश्वर में ई कौन से पोजीशन पे है, पहले पोजीशन पे है, तो यहां 1 आ जाएगा। अवनीश सिंह, और यहां पर मैं क्या करता हूं, थोड़ा इसको विड्थ बढ़ा देता हूं, और यहां पर अब यहां पर देखिए ई की पोजीशन पता करनी है, कैसे पता करेंगे, 1 2 3 4 5 6 7 और ये स्पेस 8 9 10 11 12 13 और ये स्पेस 14 और ये 15, 15वें पोजीशन पे ही है, ठीक है। तो देखिए 15 यहां पर अपने आप आ गया, देख रहे हैं। इसी तरह से ये लिखा हमने, तो यहां पर अब देखिए ई की पोजीशन, पहले जो ई की पोजीशन है वो बताएगा, ठीक है। अगर मैं इस वाले ई को हटा देता हूं तब ये दूसरी पोजीशन बताना चालू कर, यहां पे देखिए ये अभी भी पहले नंबर पे है, अब यहां पे देखिए छठवें नंबर पे आ गया ये। तो इस तरह से करके हम Len फंक्शन की जगह एक और फंक्शन है जिसका नाम है instr, इसकी मदद से कैरेक्टर की पोजीशन हम पता कर सकते हैं बहुत ही इजीली। उम्मीद करता हूं ये वीडियो समझ में आई होगी आपको। अगर वीडियो पसंद आती हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहां पर देखिए अगर मैं कोई ब्रैकेट लगा देता हूं या कोई और चीज लगा देता हूं, ठीक है, तो वो कैसे पता करेंगे। जब क्वेरी हमने बनाई है इसी क्वेरी में भी हम यहां पर डिजाइन व्यू पे लेकर और यहां पर एक दूसरी क्वेरी बनाएंगे जिसमें हम क्या पता करेंगे, ब्रैकेट की पोजीशन पता कर सकते हैं, ठीक है, बहुत ही इजीली पता कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। ये Len फंक्शन की जगह काफी कारगर है। अगर आप VBA code नहीं लिखना चाहते तो Len फंक्शन की, अब यहां पर मैं ब्रैकेट की पोजीशन पता कर रहा हूं, तो मैं यहां लिखता हूं BR pos, ठीक है, यहां कोलन लगाया और यहां लिखा हमने instr लिखा, अब स्मॉल ब्रैकेट, ठीक है, और अब स्क्वायर ब्रैकेट। तो अभी हमें टाइटल जो है इसमें ब्रैकेट की पोजीशन पता करनी है, ठीक है, तो यहां पर टाइटल लिख दिया हमने, और यहां पर जो भी bracket, open bracket, close bracket, जिसकी भी पोजीशन आपको पता करनी हो वो पता कर सकते हैं। जैसे मैं स्मॉल ब्रैकेट लगा रहा हूं, ठीक है, अगर कोई स्मॉल ब्रैकेट इसमें लिखा गया हो तो इसको हमने कर दिया क्लोज, और यहां से अब इसको रन करता हूं, तो अभी इसमें कोई स्मॉल ब्रैकेट नहीं लिखा गया। लेकिन अगर सपोज कीजिए यहां पर मैं स्मॉल ब्रैकेट लिख देता हूं, ठीक है, ओपन ब्रैकेट ही लगाइएगा क्योंकि ओपन ब्रैकेट ही दिया गया है, तो यहां स्मॉल ओपन ब्रैकेट की पोजीशन 4 है, ठीक है। अब यहां पर देखिए, यहां पर अगर मैं शुरू में ही दे देता हूं इसको, देखिए ईश्वर में शुरू में दे देता हूं, ओपन ब्रैकेट ही ये आएगा, उसी की पोजीशन बताएगा। तो यहां पर देखिए ये 1 आ गया, देख रहे हैं। और यहां पर अगर मैं कर देता हूं तो क्या होगा, ये देखिए लास्ट में किया तो अभी देखिए क्या आएगा, यहाँ पे देख रहे हैं 23 आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। इसी तरह से जिस भी कैरेक्टर की पोजीशन आपको पता करनी हो इन स्ट्रिंग फॉर्मूले की मदद से बहुत ही आसानी के साथ आप इसकी पोजीशन पता कर सकते हैं। देखिए यहां पर किया मैंने, इस तरह से हम पोजीशन पता कर सकते हैं। अब एक चीज और दिखाता हूं आपको, जैसे मान लीजिए ये तो ई की और ब्रैकेट की पोजीशन हो गई। अगर आपको ए की पोजीशन पता करनी है तो क्या करेंगे, फिर यहां पर वही चीज, यहां पे मैं लिखता हूं CHRPOS of A, ठीक है। इतना लिख देने के बाद कोलन लगा लिया और यहां पर लगाएंगे instr function INSTR, तो instr लगा लिया हमने। और यहां पर क्या करना है, देखिए ध्यान से समझिएगा, instr लगाया हमने और instr लगाने के बाद यहां पर टाइटल लिखना होगा आपको। क्या लिखना होगा, टाइटल। तो यहां टाइटल लिख लिया हमने, क्लोज किया, कॉमा देंगे। कॉमा देने के बाद यहां पर डबल इन्वर्टेड कॉमा में लिखना है आपको ए, आपको क्या लिखना होगा, टाइटल। तो यहाँ टाइटल लिख लिया हमने, क्लोज किया, कॉमा देंगे। कॉमा देने के बाद यहाँ पर यहाँ पे ए लिख दिया, डबल इन्वर्टेड कॉमा क्लोज भी कर दिया हमने, ठीक है, ओके किया। तो यहाँ देखिए जहां भी ए है उसकी पोजीशन ये बता रहा है। उम्मीद कर रहा हूं कि ये पूरा का पूरा ट्यूटोरियल।